हम ऐसा मानते हैं कि महिलाओं के विकास का, उत्थान का पथ निश्चित करने वाले पुरुष नहीं हो सकते। उल्टा संभव है, लेकिन यह संभव नहीं। स्वामी विवेकानंद को पत्रकार ने पूछा कि महिला वर्ग के लिए आपका संदेश क्या है? तो उन्होंने कहा, महिलाओं के लिए संदेश, मैं कोई संदेश देना नहीं चाहता हूं। उनको संदेश देने की औकात पुरुष वर्ग की नहीं है। किसी पुरुष ने उनको संदेश नहीं देना चाहिए। वो समझे अपने स्थिति को और उसमें से बाहर आए, इसके लिए उनका प्रशिक्षण प्रबोधन करना चाहिए। वो करना चाहती है उसके लिए उनको स्वतंत्र करना चाहिए, अवसर देना चाहिए। पुरुषों ने महिलाओं के उत्थान का अहंकार मन में लेकर कोई दुस्साहस नहीं करना चाहिए। जो करना है वो उनको करने दो तो वो ठीक होगा, सबके लिए कल्याणकारी होगा। यह हमारी भारतीय दृष्टि है। अब उसको अगर पुरानी भाषा में वर्णन करते तो लगता है कि हम उनको देवी बना रहे, वैसा नहीं है। वो जगत जननी का अंश है, यानी सृष्टि निर्माण की ताकत उनमें है, सृष्टि पालन की ताकत उनमें है। और अगर वो इतनी गड़बड़ हो जाती है कि ठीक नहीं हो सकती तो उसका विध्वंस करने की भी ताकत उनमें है। इतनी शक्ति महिलाओं में अंतर्निहित है और उस शक्ति का प्रमुख कारण है उनके पास वात्सल्य है। जीवन का व्यापार चलता है तो पुरुष और महिला ये दोनों होने चाहिए। समाज को जोड़ने वाला, समाज को उन्नत करने वाला धर्म होता है। धर्म कार्य का अधिकार सन्यासी को नहीं है, ब्रह्मचारी को नहीं है। समाज को जोड़ने वाला, ऊपर उठाने वाला काम कोई भी होना है तो उसमें गृहस्थ ही चाहिए, क्योंकि दोनों चाहिए। इस परस्पर पूरकता को और मातृशक्ति की इस व्यापकता को, सर्वसमर्थता को ध्यान में रखकर पुरुषों ने क्या करना है, तो जो तीन बातें बताई, एक्सेस देना है, अपॉर्चुनिटी देना और अपॉर्चुनिटी का उपयोग करने की बुद्धि हो, हिम्मत हो, शक्ति बने, इतना प्रबोधन करना है और स्वतंत्रता देनी है।